वेल्कम बैक तो अनदर वीडियो अफ कॉंस्टिटिउशन अफ पाकिस्तान 1973 सीरीज आईने पाकिस्तान के पहले 88 आर्टिकल अरड़ी अप्लोडिड है अभी बात करेते हैं आर्टिकल 89 की जो के है पावर अफ प्रेजिडेंट यानि सदर का जो ताकत है सदर की ताकत लेकिन अब किस सेंस में है इस फावर अफ प्रेजिडेंट त्रू प्रमल्गेट ओर्डिनेंस यानि सदर का ओर्डिनेंस नाफिस करने का अख्तियार अभी अख्तियार क्या कहता है रीड करते हैं यानि सदर सिवाए जब के सेंट ये कौमी असंबली का इजलास हो रहा हो अगर इस बारे में मुतमाइन हो के ऐसे हलात मुझूद हैं जिनकी बिना पर फोरी करवाई जरूरी हो गई है तो वो हालात के तकाज़े के मताबिक ordinance वजा और नाफिस कर सकेगा ठीक है? तो ये सदर के पास right है दूसरा अख्तियार क्या है? An ordinance promulgated under this article shall have the same force and effect as an act of Majlis-e-Shora Parliament and shall be subject to like restrictions as the power of Majlis-e-Shora Parliament to make law but average such ordinance बात क्या है? बात ये है कि इस article के तहत नाफिस करता कोई भी ordinance वो ही कुवत और असर रखेगा जो Majlis-e-Shora Parliament के act का होता है और वैसे ही पबंदियों के ताबह होगा जो Majlis-e-Shora Parliament के इक्तियार कानून साजी पर आइन होती है लेकिन ऐसे हर ordinance को ए शाल भी लेड यानि पेश किया जाएगा कहां पे? Before the National Assembly if it contains provisions dealing with all or any of the matters specified in Class 2 of Article 73 and shall stand repealed at the expiration of 120 days from its promulgation or if before the expiration of that period a resolution disapproving it as passed by the Assembly upon the passing of that government यानि कौमी Assembly के सामने अगर इसमें आर्टिकल 73 के शिक दों में मसरा मामलात में से में से सब या किसी से मुतलिक अहकाम शामिल हो और वो अपने नफास से 120 दिन के एक्तिताम पर या अगर Assembly इस मुदत के एक्तिताम से कबल इसकी नामंजूरी की करारदाद पास कर दे तो इस करारदाद के पास हो जाने पर मनसू कर दिया जाएगा ठीक है इस सिचुएशन में उसे मनसू कर दिया जाएगा लेकिन इसमें भी एक कंडीशन है वो क्या है देखते हैं Provided that the National Assembly may by a resolution extend the ordinance for a further period of 120 days and it shall stand repealed at the expiration of the extended period or if before the expiration of that period a resolution disapproving it is passed by the assembly upon the passing of that resolution, यानि यहाँ पर बात क्या हो रही है, बात यह हो रही है कि मगर शर्त यह है कि कौमी असंबली करारदात के जरीए ordinance की मजीद 120 योम तक तोसी कर सकेगी और इस तोसी शुदा मुदत के इक्तिताम पर इस को मनसूख समझा चाएगा या अगर assembly इस मुदत के इक्तिताम से कबल इसकी नामनसूरी के करारदात पास कर दे तो इस करारदात के पास हो जाने पर मनसूख किया चाएगा एक और शर्त है provided further that extension for further period may be made only once मगर मजीद यह शर्त है कि मजीद मुदत के लिए तो सी एक मर्तबा दी जाएगी ठीक है यानि यह जो 120 days का period extend करना है इसको सिर्फ एक दोफा किया जा सकते है अब ऐसा नहीं है कि जब again 120 days खतम हो तो again इसको तो सी कर दी जाए ऐसा possible नहीं है ठीक है जस्ट एक बार यह possible है तो सी इसमें second point है before both houses if it does not contain provisions dealing with any of the matters referred to in subparagraph 1 and shall stand repealed at the expiration of 120 days from its promulgation or if before the expiration of that period a resolution disapproving it is passed by other house upon the passing of that resolution ठीक है बात किया घीए बात यहां पे यह की गही है कि दोनों एवाणों के सामने पर इसी झागर इसमें जेली पैरा अवल में महूला मामलात में इसे किसी से मतल्लख एकाम शानिल ना हो अब यहां पर condition है provided that other house may by a resolution extend it for a further period of 120 days and it shall stand repealed at the expiration of the extended period or if before the expiration of that period a resolution disapproving it is passed by a house upon the passing of that resolution. Same condition है जो पिछले वाले में थी. क्या condition है? कि शर्ती है कि कोई भी एवान करारदाद के जरीए इसको मजीद 120 दिन के लिए तुसीख कर सकेगा और इस तुसीश शुदा मुदत के इक्तिताम पर इसको मनसूख समझा जाएगा और इस तुसीश शुदा मुदत के इक्तिताम पर को मनसुख समझे जाएगा ठीक है मतलब से जो पहले कंडिशन थी या अगर एवान इस मुदद के इक्तिताम से कबल इसकी नामनजूरी की करारदाद पास कर दे तो इस करारदाद के पास हो जाने पर इसको मनसुख तसावर किया जाएगा ठीक है और मजीद शर्त भी है यहां पर और वो भी सेम है प्रवाइड फॉर्दर डैट यहां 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 तो इसकी एक मर्तबा दी जाएगी ठीक है बी पॉइंट है यहां यहां इसकी वक्त भी वापस लिया जा सकेगा वापस भी ले सकता है फाइन तो उसके बाद हमारे पस इसकी क्लास 3 है विच सेज विदाउट प्रिचुटिस तो प्रविशिंस अफ्रविशिंस अफ्रविशिंस फॉए बगहर यहां एन ओरिनेंस लेट बिफोर दे नेशनल असंबली अंडर सब परग्रफ आई और परग्रफ ए अफ्रग्रफ 2 शाल बी देम्ट तो बी अबिल इंट्रविशिंस अने शिक दो के परग्रफ अलिफ के जेली परग्रफ अवल के तहत ओरिनेंस कौमी असंबली में मुतारिफ करदा बिल मत्सवर होगा और बी क्या है अन ओरिनेंस लेट बिफोर बोथ हाउसे अंडर सब परग्रफ 2 अफ A of class 2 shall be deemed to be a bill introduced in the house where it was first laid यानी शिक दो के परग्रफ अलिफ के जेली परग्रफ दूम के तहत दोनों एवानों के सामने पेश करदा कोई भी ओरिनेंस एवान में मुतारिफ करदा बिल मत्सवर होगा जबके ये पहली दफा पेश किया गया था ठीक है तो ये था हमारे पस article 89 right